नमस्कार दोस्तों, एक सवाल बहुत पूछा जाता है, वो ये है कि जी गुड़गांव में जो Ready To Move In है वो तो सस्ते हैं और अंडर कंस्ट्रक्शन वाले तो बहुत महंगे हैं, एंड ऐसा क्यों है, क्या गड़बड़ है? तो जी आज इस सवाल का जवाब दे रहा हूँ। तीन चार फैक्टर्स हैं, थोड़ा मैथ, थोड़ी टेक्नोलॉजी, थोड़ा एस्पिरेशंस और थोड़ी एमेनिटीज़, इनके बीच की चर्चा करेंगे कि क्या रीज़न है। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ समझनी है कि अगर आपको सौ रुपये आज देने हैं एक महीने में और Ready To Move In लेना है और कहीं आपको पैसा चार साल में देना है, तो 6.75% भी कॉस्ट ऑफ फंड हमने लगाई तो चार साल की 30% होगी, C J one plus six point seven five to the power four करेंगे तो थर्टी होगी, तो उसका एवरेज एक्स्ट्रा रिटर्न is पंद्रह परसेंट। तो पंद्रह परसेंट तो इसी में आ गया, मोटा गणित, P into R into T वाला सिंपल इंटरेस्ट होता है, कंपाउंड इंटरेस्ट लगा लो, एक्सेल कर लो, या मैं जो बता रहा हूँ मेरी मान लो कि भी पंद्रह परसेंट का फ़र्क तो सिर्फ इस चीज़ से है कि वहाँ पैसा चार साल में जा रहा है और यहाँ पैसा अब एक महीने में जा रहा है। जहाँ पैसा दो साल में जा रहा है वहाँ आठ परसेंट का डिफरेंस हो गया इस वजह से, जहाँ चार साल में जा रहा है पंद्रह परसेंट का डिफरेंस हो गया, तो एक ही वजह से लिख लो ये, ठीक है। बाकी दूसरा difference is because of your technology, अगर ये नॉन माई वन मनी है, माई वन मनी है, उसका फ़र्क हो गया। तीसरा डिफरेंस हो गया कि जो नई चीज़ें आ रही हैं उनमें अब एमेनिटीज़ बेटर आ रही हैं, बेटर टेक्नोलॉजी के हिसाब से आ रही हैं, सोलर का सिस्टम है, रिन्यूएबल एनर्जी का सिस्टम है, वाटर रिसाइकिल का सिस्टम है। नई वालों में आफ्टर 2019 गवर्नमेंट ने बोला है कि एसटीपी में इस तरह की फैसिलिटी डालनी पड़ेगी कि रिसाइकिल्ड वाटर 30% जनरेट करने की कैपेसिटी हो। वो प्लांट और वो सिस्टम लगाने में ही आठ दस बारह पंद्रह करोड़ लग जाता है एक्स्ट्रा बिल्डर का। तो ऐसी ऐसी छोटी चीज़ें हैं जो people are not aware when they ask कि ऐसा क्यों है। C M T A technology आ रही है कुछ प्रोजेक्ट्स के अंदर जहाँ हवाई पता नहीं कैसी आपको मिलेगी अंदर, ठीक है, फर्स्ट टाइम कई प्रोजेक्ट्स में आ रही है इस तरह। So these are the things जिस वजह से महंगी है। लिफ्ट की जो क्वालिटीज़ हैं, जो आपकी हाई स्पीड लिफ्ट्स हैं और उसका बैकअप है, एक्स्ट्रा स्टेयर केस कहीं लगाने के जो गवर्नमेंट के ही नए मापदंड आ गए हैं, तो उन वजह से ये कॉस्टिंग आपकी ज़्यादा है और 20 से 30 परसेंट की होगी। 15 परसेंट तो आप सिर्फ उसी पे दे दें कि आपका पैसा जो अब जाना है या 3-4 साल में जाना है, 15 परसेंट का वहाँ फ़र्क हो गया। 10 परसेंट का किस हिसाब से बन रही है हो गया। 5 से 10 percent aspirations, amenities and brand and चीज़ें किस तरह से बन रही हैं उसका फ़र्क हो गया। तो इन चीज़ों का फ़र्क है बहुत बड़ा। कहीं स्टिल्ट के अंदर पार्किंग आंखों को अच्छी नहीं लगती, कहीं आपके बेसमेंट में है, कहीं आपका कार फ्री जोन आ रखा है जहां बच्चे आराम से खेल सकते हैं, कहीं वो फैसिलिटीज़ नहीं है। जब आप बैठ के समझेंगे किसी से क्यों ऐसा रीज़न है प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट वाइज, तो आपका पता चलेगा कि 20 से 35 परसेंट का ये डिफरेंस क्यों है। तो आज के दिन अगर एक आपको चीज़ एक करोड़ की मिलती है Ready To Move In, तो वैसी वैसी सी ही चीज़ ऑलमोस्ट अंडर कंस्ट्रक्शन में आपको एक पैंतीस की मिलती है। लेकिन मेरे हिसाब से आपको अंडर कंस्ट्रक्शन की तरफ ही जाना है। उसमें मेन डिफरेंस आपका जैसे माई वन नॉन माई वन का है, तो अगर आप वो चाहते हैं कि दोबारा से अगर बहुत सब्सक्राइबर बेस नया जुड़ गया, पुराने वालों को तो मैंने वो पाठशाला बहुत रिपीट करी थी, पर वो रिपीट करे सवा डेढ़ साल हो गया, ठीक है। तो पुराने जो सब्सक्राइबर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको तो वो पूरा आइडिया है। अगर आप लोग नए जुड़ गए हैं एंड अगर आप चाहते हो कि भाई साहब ये इलू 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 नहीं, माई वन माई वन क्या है, ठीक है, तो माई वन माई वन क्या है, तो नीचे आप माई वन लिख दो। माई वन की स्पेलिंग भी लोग कई बार गलत समझ लेते हैं, M I V A N A, Malaysian company है जिसकी पहली ये टेक्नोलॉजी थी, उसको अच्छे से दोबारा से चैप्टर वाइज समझा दूंगा। कभी कहीं बाहर जाता नहीं, आपको पता है मैं अपने जहाँ रहता हूँ वहीं के वीडियोस आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन इस चीज़ के लिए शायद मैं एक पंद्रह मिनट का कष्ट कर लूँ कि आप लोगों को जाके कहीं अच्छे से उसकी क्लिपिंग बना लूँ आप लोगों के लिए, सब्सक्राइबर्स के लिए। तो अगर मेरे जैसे को हिलाना है आपको, <laughs> ठीक है, तो प्लीज़ थोड़े लाइक डालने पड़ेंगे और कमेंट सेक्शन में माई वन लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप माई वन लिखेंगे कमेंट सेक्शन में एम आई वी एन, तो बहुत जल्द ही आपको उस पर और अच्छे से जानने को मिलेगा। और जिनको आइडिया है उनको और अच्छे से आइडिया दे दूंगा मैं कि भाई पिल्लर होते नहीं, बारह स्क्वायर फीट की तो जगह ज़्यादा निकल जाती है, पर स्क्वायर फीट का रेट देख लो कितना चल रहा है। तो एक सिंपल सी चीज़, ठीक है, एक सिंपल सा जैसे एग्जांपल, ऐसे ऐसे पच्चीस और कई भ्रांतियाँ फैली हुई हैं, उन भ्रांतियों को भी शांति में उनके गर्म तवे पे ठंडा <laughs> पानी डाल दूंगा, ठीक है, तो वो भी हो जाएगा। पर आप क्विकली मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर इस चीज़ को आप लिखना। Thank you very much.